नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा High seas के लिए बनाई गई एक नई treaty के बारे में। ये संधि क्या है, किस तरह से इसमें समुद्र की रक्षा होगी और पुरानी संधियां क्या है और इसमें क्या फर्क है और इसके क्या चैलेंजेस हैं, इन सभी पॉइंट्स को आज हम जानेंगे। तो 4 मार्च को यूनाइटेड नेशंस में एक बहुत इंपॉर्टेंट समझौता होता है जिसमें दुनिया के सभी देश ये बात मानते हैं कि हाँ, एक संधि बना रहे हैं जिसमें हमारे राष्ट्रीय बॉर्डर्स के बाहर का जो समुद्र है, जिसे हाई सी कहा जाता है, उसको प्रोटेक्ट किया जाएगा। तो अभी ये treaty रेटिफाई नहीं करी गई है सभी देशों के द्वारा, अभी इस पर अप्रूवल आया है। एक नेक्स्ट स्टेप होता है रेटिफिकेशन का और उसके बाद ये एनफोर्स होगी। लेकिन हम ये जानते हैं कि ये नेगोशिएशंस क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यूएन में 40 साल बाद कोई बड़ा समझौता हुआ है समुद्र को लेकर। तो इन पॉइंट्स को हम जानेंगे डिटेल में। उससे पहले pathfinder चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको हमारे लेक्चर्स अच्छे लगते हैं तो इन्हें आप लाइक भी कर सकते हैं और कमेंट में अपने सुझाव भी दे सकते हैं। Pathfinder Crash course इस वक्त ऑनगोइंग है, इसको आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और अगर आप इसमें MAHIPAL कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको बेहतरीन डिस्काउंट्स भी प्राप्त हो जाएंगे। तो दुनिया में आखिरी बड़ी संधि 1982 में साइन हुई थी, जिसे हम कहते हैं UN convention on the law of the sea. इसे हम अक्सर unclos कहते हैं, unclos। इसे law of the sea convention या law of the sea treaty के नाम से भी जाना जाता है। और इसका जो ट्राइब्यूनल है उसका ये सिंबल रहता है, एक तराजू जो समुद्र की लहरों के ऊपर बना हुआ है। अब आपको डिटेल में unclos के ऊपर जानना है तो एक कमेंट करके नीचे बता दीजिए, एक वीडियो हम बना देंगे। unclos वैसे काफी सक्सेसफुल यूएन treaty मानी जाती है क्योंकि 167 यूनाइटेड नेशंस मेंबर्स ने इस पर साइन किया है और उसे रेटिफाई भी कर दिया है। 14 देश ऐसे हैं जिन्होंने साइन किया लेकिन अपनी पार्लियामेंट में उसे रेटिफाई नहीं किया, और उनमें कुछ प्रमुख देश हैं यूएसए, इजराइल, टर्की, वेनेजुएला। वैसे तो और भी कई छोटे मोटे देश हैं लेकिन वो हमारे लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो जो भी इस मैप में आपको रेड कलर में नजर आ रहे हैं, ये देशों ने उसे अभी तक रेटिफाई नहीं किया है। कुछ कंट्रीज लैंड लॉक्ड हैं इसलिए उनका इतना रेलेवेंस नहीं है, लेकिन जो सबसे बड़ा एक्सेप्शन है वो यूएसए और इसराइल है। तो इन दो देशों ने अभी तक इसे साइन या रेटिफाई नहीं किया है, साइन कर चुके हैं। तो unclos बेसिकली करता क्या है, हर देश को कुछ पर्टिकुलर एरिया बता देता है कि यहां तक आपके देश का एरिया रहेगा समुद्र में। तो 12 नॉटिकल मील टेरिटोरियल सी, उसके बाद 24 नॉटिकल मील रहेगा कंटिग्यूअस जोन, और उसके बाद का जो इलाका है वो एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आता है up to 200 nautical miles. After 200 nautical miles जो भी एरिया है that will be called as high sea. तो हाई का मतलब है ऊंचा समुद्र, लेकिन ये हाइट में ऊंचा नहीं होता है, इसको हाई सी इसीलिए कहते हैं क्योंकि ये काफी गहरा समुद्र है, इसमें डेप्थ बहुत ज्यादा होती है एंड यहाँ पर किसी भी देश का कानून लागू नहीं होता है, इंटरनेशनल लॉज यहाँ पर लागू होंगे और इसमें कोई भी देश इकोनॉमिक गतिविधियां नहीं कर सकता है। आप केवल 200 नॉटिकल माइल्स तक इकोनॉमिक गतिविधियों को कर सकते हैं। तो अगर हम दुनिया को मैप आउट करें तो जो भी यहाँ पर कॉन्टिनेंट्स के पास में व्हाइट कलर के इलाके आपको नजर आ रहे हैं, ये सभी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स हैं। तो दुनिया के समुद्र का काफी बड़ा हिस्सा इसमें है, लेकिन ज्यादा बड़ा हिस्सा ब्लू कलर का है जो किसी भी देश का नहीं है। These are international waters और ओपन वाटर्स या हाई सी, तीनों नामों से इसे जाना जाता है और ये किसी भी एक पर्टिकुलर देश का एरिया नहीं है। यहाँ पर इंटरनेशनल कानून लागू होते हैं और कोई भी इकोनॉमिक गतिविधि कर सकता है, जैसे कि फिशिंग एटसेट्रा।
आप यहाँ पर ऑयल ड्रिलिंग वगैरह नहीं कर सकते, लेकिन हाँ फिशिंग कर सकते हैं, कुछ बेसिक रिसर्च वगैरह के लिए यहाँ पर सभी को अनुमति दी जाती है। तो two thirds of the world's oceans are currently as part of international waters, high sea हैं, और वन थर्ड आता है एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में। तो यहाँ पर सभी देशों को मछली पकड़ना, शिपिंग और रिसर्च की अनुमति दी गई है। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि इन High seas का एक्सेसिव यूज हो रहा है, ज़्यादा दोहन हो रहा है रिसोर्सेज का, खास करके फिशिंग में, जिसके कारण ये एरियाज डिग्रेड होते जा रहे हैं। इस वक्त केवल one percent area of the high sea protected है और वो प्रोटेक्टेड एरिया भी प्रॉपरली इंप्लीमेंटेड नहीं है। ओशंस हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं ये शायद मुझे आपको बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट नहीं है तो आपको बता दूं कि दुनिया का 95% बायोस्फीयर ओशंस में है और ये दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन सिंक भी है। लेकिन ये biodiversity इस वक्त खतरे में है क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ओवरफिशिंग हो रही है और शिपिंग ट्रैफिक दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। इसको लेकर नेचर पत्रिका में या आईयूसीएन में बहुत सारे इंपॉर्टेंट रिसर्च छपते रहते हैं। तो रिसेंटली आईयूसीएन ने ये बताया कि ten percent marine species are at the risk of extinction. ये बहुत बड़ी संख्या है। हम इस तरह के डेटा के प्रति थोड़े से, अ, इम्यून हो गए हैं, या फिर मैं कह सकता हूं कि हमें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आप सोच कर देखिए कि दस प्रतिशत स्पीशीज एक्सटिंक्शन के कगार पर हैं, यह आईयूसीएन का अनुमान है। जो दो सबसे बड़े रीजंस हैं एक्सटिंक्शन के वो ओवरफिशिंग और पोल्यूशन है, क्योंकि दुनिया के जितना भी पोल्यूटेड रिवर्स का पानी है वो सारा ओशंस में जा रहा है and overfishing is a big problem everywhere. तीन तरह की स्पीशीज ऐसी हैं जो ओवरफिशिंग और ड्रग्स यूज के कारण, यानी कि उनसे दवाइयां बनती है, उसके लिए वो बहुत ज़्यादा खतरे में आ चुकी हैं। Number one is abalone species, it's a type of shellfish, ये बहुत ज़्यादा डिमांड में रहती है। सेकेंड इज शार्क, तो शार्क का मीट एक डेलिकेसी के रूप में दुनिया के कई देशों में, कई कल्चर्स में इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए इसको भी बहुत रिस्क हो चुका है। एंड फाइनली वेल, तो वेल के बहुत सारे कमर्शियल इस्तेमाल हैं। एक समय में वेल से ऑयल निकालकर उससे स्ट्रीट लाइट्स जलाई जाती थी। जी हाँ, इंसान ने ये भी किया है। ह्यूमन सिविलाइजेशन ने नाइनटीन सेंचुरी में वेल्स का बहुत बड़े स्तर पर शिकार किया है फॉर वेरियस पर्पजेस। अब उसे रेगुलेट किया जा रहा है, but still it is ongoing. तो अगर आप स्पीशीज के अनुसार देखें तो coral reefs, sharks and rays, fishes और मोलस्क, इन सबके परसेंटेज देखिए कि कितनी प्रतिशत स्पीशीज इनकी एक्सटिंक्शन के खतरे पर है। ये सभी आईयूसीएन का डेटा है। एक्सटिंक्शन के अलावा इकतालीस प्रतिशत स्पीशीज क्लाइमेट चेंज के कारण इंपैक्ट हो रही हैं, किसी ना किसी तरीके से इंपैक्ट हो रही हैं। दुनिया का लगभग वन फोर्थ कार्बन डाइऑक्साइड समुद्र के अंदर समाहित हो जाता है, ओशंस उसे एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसके कारण हमारे ओशंस धीरे-धीरे एसिडिक होते जा रहे हैं और वो लेस प्रोडक्टिव होंगे और इकोसिस्टम्स पर इसका इंपैक्ट पड़ेगा। इसके साथ ही ओशंस हमारे सबसे बड़े कार्बन सिंक भी हैं। मैं एक बार आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि यहाँ पर वीडियो को पॉज करके या तो इसका स्क्रीनशॉट ले लेना या फिर पीडीएफ डाउनलोड कर लेना, ताकि ये वाला चार्ट आप अपने पास रख सकें। कैसे इसमें एटमॉस्फेरिक कार्बन धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है ये आप नोटिस कीजिए। इसी के कारण क्लाइमेट चेंज बढ़ रहा है और क्लाइमेट चेंज इंपैक्ट क्या करता है मरीन लाइफ में? तो देखिए, ग्लोबल वार्मिंग केवल धरती पर नहीं हो रही है, पानी में भी ग्लोबल वार्मिंग हो रही है। कुछ ऐसे इवेंट्स देखने को मिले थे 2013-14 में जिसमें नॉर्थ पैसिफिक ओशन में एक बहुत बड़ा हिस्सा अचानक से गर्म हो गया था, जिसके कारण वहां के इकोसिस्टम्स में बहुत बड़े बदलाव आए थे। तो अब इन स्पीशीज़ को बचाने का, मरीन biodiversity को बचाने का एक तरीका ये भी है कि हम इसे प्रोटेक्टेड एरिया के रूप में घोषित कर दें। जैसे हमने धरती पर नेशनल पार्क और बायोस्फीयर रिजर्व्स बना रखे हैं, वैसा ही कुछ सिस्टम हमें ओशंस में स्टार्ट करना पड़ेगा। लेकिन ज़्यादातर एरिया हाई सी का इंटरनेशनल वाटर है, तो वहां पर कौन सा देश बनाएगा ये सेंचुरी या फिर ये नेशनल पार्क्स, ये अभी तय नहीं था और इसीलिए ये वाली treaty साइन करनी जरूरी थी। अब ऐसा नहीं है कि इस दिशा में अभी तक कोई कार्य नहीं हुआ है। ऑलरेडी कई देशों ने अपने अपने इकोनॉमिक जोन या फिर अपने आइलैंड वाले एरियाज के आसपास प्रोटेक्टेड एरिया घोषित कर रखे हैं। फॉर एग्जांपल, ये सेंट्रल पैसिफिक ओशन में आपको एक बड़ा सा ब्लू कलर का एरिया नजर आ रहा है, ये यूएसए ने घोषित कर रखा है marine protected area around their Hawaii islands. इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया ने भी यहाँ पर अपने ग्रेट बैरियर रीफ वाले एरिया को प्रोटेक्टेड घोषित कर रखा है। तो ये बहुत सारे देशों ने ऑलरेडी काम स्टार्ट कर दिया है, लेकिन इट इज़ नॉट इनफ, ये काफ़ी नहीं है। आप इसमें देखो कितना प्रतिशत एरिया आपको डार्क ब्लू में नजर आ रहा है, डीप ब्लू में, वो फुल्ली प्रोटेक्टेड एरियाज हैं। जो ग्रीन कलर के एरियाज हैं उन्हें घोषित कर दिया है, लेकिन अभी तक इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ है। प्रोटेक्टेड एरिया घोषित करने के बावजूद वहाँ धड़ल्ले से फिशिंग हो रही है, ट्रॉलर्स आ रहे हैं, बड़े-बड़े जहाज़ आकर यहाँ पर फिशिंग कर रहे हैं या फिर पोल्यूशन फैला रहे हैं, तो ये अभी भी जारी है। इसके कारण कई सारे प्रोटेक्टेड एरियाज को तो हटा दिया गया है उस सूची से, क्योंकि आप वहाँ पर प्रोटेक्शन दे नहीं पा रहे हो, केवल कागजों पर आपने प्रोटेक्टेड एरिया घोषित कर दिया है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाह रही है ये High Seas Treaty. ये कह रही है कि दुनिया के 30% इंटरनेशनल वाटर्स को आप एमपीए में घोषित कर दो, कन्वर्ट कर दो, इसे प्रोटेक्टेड एरिया बना दो, जिससे ये सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। एटलीस्ट 30% से हम स्टार्ट तो कर सकते हैं। लेकिन सभी देश इस पर एक मत नहीं थे कि प्रोटेक्टेड की डेफिनेशन क्या है। अगर किसी को प्रोटेक्टेड घोषित कर दिया तो क्या वहां पर कोई गतिविधि नहीं हो सकती? क्या हम मछली भी नहीं पकड़ सकते? क्या वहां पर रिसर्च भी नहीं हो सकता? क्योंकि देखिए कई सारे जो गलत काम है वो इसी फिशिंग और रिसर्च के नाम पर होते हैं। आप चाहें तो पढ़कर देखिएगा, जैसे जापान रिसर्च के नाम पर बहुत सारे वेल्स और शार्क्स का शिकार करता है इंटरनेशनल वाटर्स में। तो इस तरह के कंट्रीज ने इस पर ऑब्जेक्शन भी उठाया था। हर देश की अपनी अपनी प्रॉब्लम्स थी, हर देश चाहता था कि डेफिनेशन बहुत ही स्ट्रांग हो ताकि उनकी वाली इकोनॉमिक एक्टिविटी उससे दायरे से बाहर रहे। तो इसीलिए इस treaty को साइन होने में इतना समय लग गया। तो अभी भी फाइनलाइज नहीं हुआ है कि what is exactly a marine protected area, is it sustainable use और फुल्ली प्रोटेक्टेड, क्या वहां पर कुछ गतिविधियां अलाउड होंगी या सभी तरह की गतिविधियां बंद होगी, कितनी मछली वहां पर पकड़ी जा सकती है, एक साल में कितने टन मछली वहां से पकड़ के जा सकते हैं, क्या वहां पर शिपिंग लेन्स होंगी, यानी कि क्या वहां बड़े जहाज जा सकते हैं या नहीं, क्या डीप सी माइनिंग हो सकेगी या नहीं। इस तरह के रिस्ट्रिक्शंस हर प्रोटेक्टेड एरिया के लिए तय करने काफ़ी आवश्यक हैं और ये धीरे-धीरे तय हो रहे हैं। इस संधि में एक और इंटरेस्टिंग बात ये कही गई कि जेनेटिक रिसोर्सेज शेयर किए जाएंगे। तो मान लीजिए यूएस की किसी कंपनी ने किसी मरीन biodiversity के सोर्स से कोई दवाई बनाई है, तो अब उसका पेटेंट उसे सबके साथ शेयर करना पड़ेगा। तो ये भारत जैसे देशों के लिए काफ़ी फायदे का सौदा है, क्योंकि हमारी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री बहुत बड़ी मैन्युफैक्चरर है।
लेकिन एनवायरमेंट असेसमेंट करने पड़ेंगे deep sea activities like mining के लिए। तो ये उन देशों के लिए नुकसानदायक है जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, जिन्होंने अभी तक अपना ऑफ शोर एक्सप्लोरेशन नहीं किया है, ऑफ शोर ऑयल एंड गैस के वेल्स उन्होंने तैयार नहीं किए हैं, तो उन पे इसका इंपैक्ट ज़रूर आ सकता है। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, आप याद रखिए, Varaha one is the name of the sea bed mining machine जो इंडिया खुद डेवलप कर रहा है। इसे डेवलप कर रहा है national institute of ocean technology और वराहा वन इसे नाम दिया गया है। फाइनली इस संधि के अंदर पैसों की भी बात हुई है, क्योंकि अमीर देश हैं, उन्होंने ही एनवायरमेंट को नुकसान पहुंचाया है। तो ये कहा है, ईयू ने ऑलरेडी कह दिया है कि 820 मिलियन यूरोज हम देंगे इंटरनेशनल ओशन प्रोटेक्शन के लिए। लेकिन जो डेवलपिंग नेशन है उनका कहना है कि आप अभी से पैसा फिक्स मत करो, हो सकता है कि 10 साल बाद ये अमाउंट और बढ़ जाए, लेकिन आपने अभी से इसे कम अमाउंट में लॉक कर दिया है, तो ये लॉक नहीं होना चाहिए। तो चैलेंजेस क्या क्या हैं? तो फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये treaty सभी देश साइन करें। देखिए, हाँ में हाँ भरना बहुत आसान है, लेकिन ratification is the tough step. सभी देश अपनी पार्लियामेंट में अपनी सरकारों के द्वारा इसे एक्सेप्ट करवाएं और उसके बाद ये treaty एंटर होगी इनटू फोर्स। तो जब कम से कम 50-100 देश इसे साइन कर देंगे तब ये चालू होगी, it will enter into force और फिर ये लीगली वैलिड होगी। अगर ये marine protected areas properly connected नहीं है तो फिर वो डिजायर्ड इंपैक्ट नहीं आएगा। मान लीजिए कि कोई ये वाला एरिया प्रोटेक्टेड घोषित कर रखा है, अब एक मछली 4 महीने यहाँ पर रहती है कोई स्पीशीज, लेकिन वो प्रजनन के लिए एक दूसरे एरिया में माइग्रेट करती है, तो माइग्रेटरी एरिया है ये वाला बी और ए। अब इनके बीच में अगर प्रोटेक्टेड एरिया नहीं है तो उसकी फिशिंग तो यहाँ पर भी हो सकती है, जिसे मछली पकड़नी है वो यहाँ जाके पकड़ लेगा, ए और बी में नहीं जाएगा क्योंकि वो प्रोटेक्टेड एरिया है। तो इस तरह से उनके जो मछलियों के माइग्रेटरी रूट हैं उनको भी ध्यान में रखते हुए कनेक्शंस को प्रॉपरली मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। और सेकेंड, ये तय करना कि प्रोटेक्टेड का मतलब क्या है, क्या वहाँ पर बिल्कुल गतिविधियाँ अलाउड नहीं होंगी या थोड़ी बहुत गतिविधियाँ अलाउड हैं, ये तय करना, इसकी एग्जैक्ट डेफिनेशन पर आना एक बहुत बड़ा चैलेंज रहेगा। तो इसी के साथ ये वाला टॉपिक आपको कैसा लगा कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा। पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Pathfinder का PRELIMS Crash Course हमारा चल रहा है, इसको आप अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं। If you use the code MAHIPAL you will get a discount. ये हमारे Unacademy स्टोर पर अवेलेबल है, जहां पर बहुत सारे छोटे-छोटे कोर्सेज हमने तैयार किए हैं। अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए किसी भी कोर्स से संबंधित डिस्काउंट के बारे में जानना है तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं और कहिए कि MAHIPAL सर का लेक्चर देखकर मैं कॉल कर रहा हूँ। Unacademy का जो कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है वो भी अवेलेबल है, उसकी 2023 की और 24 की जो तैयारी है उसके लिए हम बहुत सारी फैसिलिटीज़ आपको प्रोवाइड करते हैं। There have been a lot of toppers from Unacademy and इनके टॉपर्स की स्टोरीज इन्हीं के ज़ुबानी आप सुनिए, हमारे चैनल्स पर इनके इंटरव्यूज अपलोडेड हैं। अभी 20% डिस्काउंट हम दे रहे हैं UPSC Subscription पर, एक नया बैच स्टार्ट होने वाला है। तो अगर आप ऑप्शनल और जीएस दोनों का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं so 1 year subscription will cost you 56,000 rupees only for GS, 46,400 rupees. ये प्राइसेस आफ्टर डिस्काउंट है, अगर आप MAHIPAL कोड इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। नया बैच स्टार्ट हो रहा है 16 मार्च से, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। सभी कोर्सेज पर ईएमआई ऑप्शन अवेलेबल है। कॉम्बैट स्टार्ट हो रहा है फिर से, कॉम्बैट में आप बहुत सारे अट्रैक्टिव प्राइजेस जीत सकते हैं, स्कॉलरशिप्स जीत सकते हैं, ये ज़्यादा ज़रूरी है। और ऑफलाइन बैचेस भी अब हमारे स्टार्ट हो चुके हैं, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। ईपीएफओ का batch is going to start soon. Thank you very much, have a great day.